शिवतत्व अपने भीतर होना चाहिए शिव महापुरान की कथा कहती है डॉक्तर शंकर का एक रूप है डॉक्तर शंकर का एक रूप है जब शरीर में कष्ट आए तो सबसे पहले डॉक्तर के पास जाना चाहिए क्योंकि शिव का रूप डॉक्तर है शरीर में कश्ट हो, डॉक्टर के पाज जाओ, जाच का बोले, जाच कराओ, जो बोले वो करो, पर साथ में, इलाज के साथ, शंकर को एक लोटा जल चड़ाते रहो, क्योंकि डॉक्टर भी आखरी में कह देता है, कि अब इनको दुआ की जरूरत है, तो वो दुआ हमको चाहि डॉक्टर भी आखरी में कह देता है, कि अब मेरे हाथ में नहीं, अब उसके हाथ में है, मतलब डॉक्टर के साथ एक डॉक्टर और है, जब वो आपरिशन करने जाता है, तो साइन करवा लेता है, सिगनेचर करवा लेता है, कि मेरी जवाबदारी नहीं है, सिगनेचर जिस डॉक्टर संकर का एक रूप है सबसे पहले डॉक्टर को चेक अप कराओ और चेक अप कराने के बाद डॉक्टर जैसा बोलेवेसी दवाई खाओ पर उसके साथ में शंकर पर भरुसा करते हुए चलो तो तुम्हारा कारे सफल ज़रूर होगा कि केवल जल्पर आश्रित होगे नहीं शंकर का रूप है डॉक्टर इसलिए उस पर भी आश्रित हो जब का रूप है डॉक्टर उस पर भी आश्रित होगे और जब दबाई शरीर में ना लगे तब कौन से महादेव का नाम लेना है जम के वो लजम के कुंद कैश्वर कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर डाक्टर की दबाई को खुद खाओ पर भगवा का नाम लेकर कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर गाप्टर दवाई लिखा है उस दवाई को हमें खाना है पर कुंदकिश्वर के नाम से खाना है शरीर को लगेगी क्यों ना लगे जब हम उसके आश्रित